Good afternoon dear students. My name is Pawan Kumar Sharma. I am the faculty of Electrical Engineering Department in Shri Digambar Institute of Technology Dausa. आज हम इलेक्ट्रिकल मटेरियल के पार्ट नंबर 18 के बारे में डिस्कस करेंगे, स्टडी करेंगे, जिसमें हमारा टॉपिक है BTech fifth sem electrical branch है। जो हमारा टॉपिक है वो टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर्स है, एक्सट्रिंसिक एंड Intrinsic सेमीकंडक्टर। तो टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर्स के बारे में हम डिस्कस करते हैं। अनलाइक मेटल्स, मेटल्स में in which addition of impurity decreases the conductivity. Metals में क्या होता है, यदि हम इम्प्योरिटी ऐड करेंगे तो कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, कम हो जाती है। In semiconductors conductivity increases with addition of impurity. लेकिन सेमीकंडक्टर के केस में क्या होता है, यदि हम इम्प्योरिटी ऐड करेंगे तो सेमीकंडक्टर केस में इम्प्योरिटी ऐड करने के साथ कंडक्टिविटी भी क्या होती है, इंक्रीज होती है, बढ़ती है। Based on the impurity concentration semiconductors are broadly classified as, यानी इम्प्योरिटी की कंसंट्रेशन के आधार पर सेमीकंडक्टर को क्लासीफाई किया गया है फॉलोइंग टाइप्स में। पहला है Intrinsic सेमीकंडक्टर, दूसरा है Extrinsic सेमीकंडक्टर। जो यहाँ पे सेमीकंडक्टर्स है उनका क्लासिफिकेशन दिखाया गया है। सेमीकंडक्टर्स को दो, सेमीकंडक्टर्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है Intrinsic और प्योर सेमीकंडक्टर, दूसरा हमारा होता है एक्सट्रिंसिक और इम्प्योर सेमीकंडक्टर। अब यहाँ पे जो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है इसको भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है N type, N type extrinsic semiconductor, दूसरा है पी टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। ये क्या था, हमारा क्लासिफिकेशन था सेमीकंडक्टर्स के बारे में। अब हमारा है, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Intrinsic सेमीकंडक्टर होता क्या है, कैसे बनता है। A semiconductor is an extremely pure form is known as intrinsic और प्योर सेमीकंडक्टर। एक ऐसा सेमीकंडक्टर जो बिल्कुल प्योर फॉर्म में हो उसे हम क्या बोलते हैं, Intrinsic या प्योर सेमीकंडक्टर। इसका मतलब ये होता है कि जो हमारा सेमीकंडक्टर जिसमें हमने कोई भी टाइप की डोपिंग ऐड ना की हो, बिल्कुल प्योर सेमीकंडक्टर हो, वो हमारा जो सेमीकंडक्टर वो क्या कहलाएगा, Intrinsic या प्योर सेमीकंडक्टर। यानी कि ऐसा सेमीकंडक्टर जो बिल्कुल प्योर फॉर्म में हो तो वो क्या कहलाएगा हमारा, Intrinsic या प्योर सेमीकंडक्टर। एग्जाम्पल देखो, pure germanium and silicon crystals are two most important intrinsic semiconductor. यानी प्योर जर्मेनियम का क्रिस्टल और प्योर सिलिकॉन का क्रिस्टल दो most important type intrinsic semiconductors के हैं। The electronic configuration of silicon and germanium are as follow. यानी सिलिकॉन और जर्मेनियम का जो एटॉमिक कॉन्फिगरे-, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, वो दर्शाया गया है, दिखाया गया है। सिलिकॉन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना होता है, 14। तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P two. इसी तरीके से जर्मेनियम का कितना होता है, 32। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, four S two, four P two.
Thus both the elements have four valence electron, इसलिए जो दोनों एलिमेंटों में यानी सिलिकॉन और जर्मेनियम में दोनों में क्या होते हैं, चार बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। The crystal structure of silicon and germanium in two dimensions is shown in figure, यानी कि जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर है सिलिकॉन और जर्मेनियम का टू डायमेंशन में वो फिगर में दर्शाया गया है। जैसा कि ये सिलिकॉन के लिए जो हमारा है सिलिकॉन आयन कोर दिखाई गई है, जिसमें हमारा जो ये सिलिकॉन के पास जो सिलिकॉन का वो अपने बैलेंस सेल में जो इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं सिलिकॉन के पास वो कितने होते हैं, फोर होते हैं। तो यहाँ पे सिलिकॉन है, इसके पास अपने आउटर जो बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, चार हैं, एक दो तीन चार, ये चार क्या हैं, बैलेंस इलेक्ट्रॉन। इसी तरीके से जर्मेनियम के लिए भी क्या होता है, इसके आउटर मोस्ट यानी बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चार बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। ये हमारा सिलिकॉन और जर्मेनियम एटम में बताया गया है कि बैलेंस इलेक्ट्रॉन किस तरीके से, अ, होते हैं। The four valence electrons of the germanium atom form covalent bond by, by sharing the electrons of neighbouring four germanium atoms, यानी जो फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन है जर्मेनियम एटम के वो कोवालेंट बॉन्ड बनाते हैं वही sharing the electrons of neighbouring four atoms, four germanium atom, यानी पड़ोस वाले जर्मेनियम एटम से चार इलेक्ट्रॉनों का साझा करके जो चार जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन है जर्मेनियम के वो क्या करते हैं, कोवालेंट बॉन्ड बना लेते हैं। यानी कि फोर बैलेंस इलेक्ट जो जर्मेनियम के पास चार बैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो पड़ोस वाले जर्मेनियम एटम से चार इलेक्ट्रॉनों का साझा करके अपना कोवालेंट बॉन्ड बना लेते हैं। By forming such covalent bond, इस प्रकार के कोवालेंट बॉन्ड के बनने के द्वारा each germanium atom in the crystal behaves as if the outermost orbit, यानी कि प्रत्येक जर्मेनियम एटम है जो क्रिस्टल में इस तरीके से बिहेव करता है if the outermost orbit of each atom is completely fill having no free electron. यहाँ पे जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट है प्रत्येक एटम का वो कंप्लीट है, तो इसलिए यहाँ पर कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता, यानी कि इसमें जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट है वो पूर्ण रूप से भरा रहता है, इसलिए यहाँ पे कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होता है। जैसा कि ये हमारा जर्मेनियम और सिलिकॉन का यूनिट सेल दिखा रखा है, ये कोवालेंट एक साझा ये कर लिया, एक साझा ये कर लिया, तो ये क्या बन गया, कोवालेंट बॉन्ड बन गया। एक सिलिकॉन एटम ये है, ये एक ये ले लिया, तो यहाँ से इसने साझा कर लिया, ये कोवालेंट बॉन्ड बना लिया। यानी पड़ोस वाले सिलिकॉन या जर्मेनियम एटम से, सिलिकॉन के पास या जर्मेनियम के पास खुद के बैलेंस सेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए इसको चार इलेक्ट्रॉनों की रिक्वायर, चार इलेक्ट्रॉनों की रिक्वायरमेंट और पड़ती है। तो ये क्या करता है, पड़ोस वाले सिलिकॉन या जर्मेनियम एटम से इलेक्ट्रॉनिक की शेयरिंग करता है, और शेयरिंग करने के द्वारा अपना क्या बनाता है, कोवालेंट बॉन्ड बनाता है। ये फिगर इसको रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे देखो प्योर सिलिकॉन का एक क्रिस्टल दिखाया गया है, जिसमें हमने सिलिकॉन केवल और केवल जो सिलिकॉन के एटम्स हैं वो लिए हैं। सिलिकॉन के जो बैलेंस सेल में मैंने आपको बताया था फोर बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पाए थे अपने, और सिलिकॉन अपने आउटर मोस्ट यानी बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स रखता है, फोर। तो सिलिकॉन के फोर बैलेंस इलेक्ट्रॉन हम देखते हैं फिगर में, एक सॉरी, एक, दो और तीन, चार, इस तरीके से चार हैं इसके पास। प्रत्येक सिलिकॉन के पास चार होते हैं। तो ये क्या करेगा, पड़ोस वाला जो सिलिकॉन एटम, एक तो इससे एटम सिलिकॉन से ले लेगा, एक इस वाले ऊपर वाले सिलिकॉन से ले लेगा, एक इधर साइड वाले सिलिकॉन से ले लेगा, एक इधर से ले लेगा और अपना क्या बना लेगा, कोवालेंट बॉन्ड बना लेगा। और इस तरीके से ये जो सिलिकॉन एटम की यहाँ पे हमने इम्प्योरिटी ऐड नहीं की है, केवल जो क्रिस्टल है वो हमारा क्या है, सिलिकॉन सिलिकॉन एटम का है, तो यहाँ पे हमने इम्प्योरिटी ऐड नहीं की है, इसलिए जो ये जो कंडक्ट जो सेमीकंडक्टर है वो कौन सा सेमीकंडक्टर कहलाएगा, प्योर सेमीकंडक्टर। प्योर सेमीकंडक्टर क्यों कहलाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे कोई भी टाइप की इम्प्योरिटी ऐड नहीं की है। तो यहाँ पे जो सेमीकंडक्टर वो क्या कहलाएगा, सिलिकॉन का प्योर सेमीकंडक्टर या Intrinsic सेमीकंडक्टर। यहाँ पे देखो इसमें क्या होता है, सिलिकॉन के पास एक बार और बोल रहा हूँ, चार बैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं अपने आउटर मोस्ट ऑर्बिट में। इस, इसको अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए चार इलेक्ट्रॉनों की और रिक्वायरमेंट होती है। तो ये क्या करता है, पड़ोस वाले सिलिकॉन या जर्मेनियम एटम से क्या करता है, सिलिकॉन का क्रिस्टल है तो सिलिकॉन के एटम से साझा करेगा और जर्मेनियम का क्रिस्टल है तो जर्मेनियम के जो इलेक्ट्रॉनों का साझा करेगा। तो ये क्या करता है, पड़ोस वाले सिलिकॉन या जर्मेनियम के एटम से इलेक्ट्रॉनों का साझा करके अपना क्या बना लेता है, अपना कोवालेंट बॉन्ड बना लेता है। This is the pure intrinsic semiconductor और सिलिकॉन एटम। ये इसी तरीके से जर्मेनियम का दिखाया गया है। जर्मेनियम के जो आउटर मोस्ट बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसको भी अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट होती है, एट इलेक्ट्रॉनों की। तो ये भी क्या करता है, पड़ोस वाले जर्मेनियम एटम से इलेक्ट्रॉनों का, चार इलेक्ट्रॉनों का क्या करता है, साझा करता है और साझा करने के द्वारा ये अपना क्या बनाता है, कोवालेंट बॉन्ड बनाता है। क्या बनाता है, कोवालेंट बॉन्ड बनाता है। इस टाइप का ये जर्मेनियम की श्रृंखला चलती रहती है और इसको बोलते हैं, यहाँ पे हमने कोई भी डोपिंग ऐड नहीं की है, केवल जर्मेनियम जर्मेनियम के एटम्स हमने लिए हैं। तो ये हमारा जो सेमीकंडक्टर इस टाइप इस तरीके से जो बनेगा वो सेमीकंडक्टर क्या कहलाएगा, प्योर और Intrinsic सेमीकंडक्टर ऑफ, यहाँ पे जर्मेनियम एटम के लिए बनाया और सिलिकॉन एटम के लिए मैंने दिखाया है आपको। अब बात करते हैं टेम्परेचर का इफेक्ट क्या पड़ेगा। At temperature zero kelvin for germanium structure the valence band is all full, यानी कि टेम्परेचर जीरो केल्विन पर जर्मेनियम स्ट्रक्चर के लिए हम बात कर रहे हैं, तो जर्मेनियम के क्रिस्टल के लिए जो बैलेंस बैंड है टेम्परेचर जीरो केल्विन पर जो बैलेंस बैंड है वो फुल्ली रहता है, यानी फुल रहता है, पूर्ण रूप से भरा रहता है इलेक्ट्रॉनों से। And the conduction band is totally empty, और कंडक्शन बैंड क्या रहता है, पूर्ण रूप से खाली रहता है। यानी जीरो केल्विन पर यदि हम जर्मेनियम का क्रिस्टल ले रहे हैं तो उस टाइम पे बैलेंस बैंड तो पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉनों से भरा रहता है, लेकिन जो हमारा कंडक्शन बैंड है वो टोटली क्या रहता है, एम्प्टी रहता है। So it behaves as an insulator, इसलिए ये कैसे बिहेव करता है, एज एन इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है। यानी जीरो केल्विन पर कोई भी सेमीकंडक्टर कैसे बिहेव करेगा, एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि उस टाइम पे जो जर्मी उस टाइम पे जो बैलेंस बैंड है वो पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉनों से भरा रहता है और कंडक्शन बैंड पूर्ण रूप से एम्प्टी रहता है, इसलिए ये क्या करेगा, एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा। The minimum energy required to break a covalent bond is 0.72 electron volt for germanium and 1.1 electron volt for silicon. यानी जो मिनिमम एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ती है कोवालेंट बॉन्ड को तोड़ने के लिए, वो जर्मेनियम के लिए कितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ती है कोवालेंट बॉन्ड को तोड़ने के लिए, जीरो पॉइंट बहत्तर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और जो हमारा जो जो सिलिकॉन एटम के लिए जो मिनिमम एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ती है कोवालेंट बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए, वो कितनी होती है, one point one electron volt.
At room temperature, room temperature पर रूम टेम्परेचर कितना होता है, यदि डिग्री सेंटीग्रेड में हम देखें तो रूम टेम्परेचर कितना होता है, 27 डिग्री सेंटीग्रेड। यदि इसको हम केल्विन में चेंज करेंगे तो दो सौ तिहत्तर ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 300 kelvin. Some electron cross the forbidden energy gap, यानी कि रूम टेम्परेचर पर क्या करते हैं, कुछ इलेक्ट्रॉन्स फॉरबिडन एनर्जी गैप को क्रॉस कर जाते हैं, पार कर जाते हैं and enter into the conduction band, और कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं। यानी जब हमारा रूम टेम्परेचर है, या रूम टेम्परेचर कितना होता है सेंटीग्रेड में होता है 27 डिग्री सेंटीग्रेड या 300 केल्विन टेम्परेचर पर जब हम जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्या करते हैं, जो बैलेंस बैंड में जो इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फॉरबिडन एनर्जी गैप को आसानी, उम, पार कर जाते हैं, क्रॉस कर जाते हैं and enter into the conduction band, और कंडक्शन बैंड में क्या कर जाते हैं, एंटर कर जाते हैं और एज ए फ्री इलेक्ट्रॉन्स। अब ये जो कंडक्शन बैंड में जब एंटर, एंटर ये कर जाते हैं तो वहाँ पे क्या करते हैं, फ्रीली मूव करते रहते हैं। जो कंडक्शन बैंड है उसमें इनका जो, जो, इनका जो मोशन है वो कंप्लीटली क्या रहता है, रैंडम रहता है, वहाँ पे फ्रीली मूवमेंट करते रहते हैं, leaving behind equal number of holes in the valence band. यानी कि जब ये अपने, जब ये बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो जितने इलेक्ट्रॉन्स बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में गए हैं उतने नंबर के होल किसमें बन जाते हैं, हमारे बैलेंस बैंड में क्रिएट हो जाते हैं। ठीक है, तो इसके अपने पीछे क्या छोड़ जाते हैं, जैसे ही इलेक्ट्रॉन बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाएगा फॉरबिडन एनर्जी गैप को पार करके, तो वो अपने पीछे क्या छोड़ के जाएगा, होल छोड़ के जाएगा। क्या छोड़ के जाएगा, होल। जितने इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड में गए हैं उतने ही होल किसमें छोड़ के जाएगा, वो बैलेंस बैंड में छोड़ के जाएगा। अब बात करते हैं इन Intrinsic Semiconductor। Intrinsic Semiconductor में होता क्या है, एन ई बराबर एन एच बराबर एन आई। यहाँ, यहाँ पे होता क्या है, इलेक्ट्रॉन, ये जो होता है इलेक्ट्रॉन की जो कंसंट्रेशन है वो होल की कंसंट्रेशन के बराबर होता है। कहने का मतलब ये है इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी और होल्स की जो डेंसिटी है वो बराबर होती है Intrinsic Semiconductor में, यानी जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने नंबर ऑफ होल्स होंगे। ठीक है, एन ई बराबर एन एच बराबर N I, where N E and N H are the number density of electron in conduction band. N E क्या है, जो डेंसिटी है इलेक्ट्रॉनों की कंडक्शन बैंड में, और जो एन एच है वो क्या है, होल डेंसिटी है बैलेंस बैंड में। ठीक है, एन आई क्या है हमारा, number of density of intrinsic carrier in a pure semiconductor. जो एन आई है वो क्या है, Intrinsic कैरियर कंसंट्रेशन है प्योर सेमीकंडक्टर की। ठीक है, आगे हम बात करते हैं law of mass action for the semiconductor. एक मास एक्शन लॉ होता है सेमीकंडक्टर के लिए, उसको मैं आपको बता दूं क्या होता है। मास एक्शन लॉ कहता क्या है। मास एक्शन लॉ ये कहता है the concentration of the concentration of electrons and concentration of holes, the product of concentration of electron and the concentration of holes is always equal to intrinsic concentration square. This is the mass action law. यानी मास एक्शन लॉ ये कहता है कि जो होल की कंसंट्रेशन और इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन का जो प्रोडक्ट है वो किसके बराबर होता है, Intrinsic कंसंट्रेशन के स्क्वायर के बराबर होता है। This is called mass action law. इसे हम क्या बोलते हैं, मास एक्शन लॉ बोलते हैं। ठीक है, where n is the number of free electrons in a semiconductor, P is the number of holes in a semiconductor, Ni is the intrinsic carrier concentration. इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो आप मास एक्शन लॉ को N E बरा-, N E dot N H बराबर एन आई स्क्वायर, यानी इलेक्ट्रॉन और होल की कंसंट्रेशन का जो प्रोडक्ट है, गुणांक है, वो किसके बराबर होता है, अ, किसके बराबर होता है, Intrinsic कंसंट्रेशन के स्क्वायर के बराबर होता है। ठीक है, और एन आई क्या है, Intrinsic कैरियर कंसंट्रेशन है। The formation of free electrons and holes is shown in figure. अब देखो फ्री इलेक्ट्रॉन और होल्स कैसे बनेंगे वो फिगर में मैंने दर्शाया है, कैसे बनेंगे देखते हैं हम। Crystal structure with broken of covalent bond. जब कोई कोवा, एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं पहले ही, जब भी कोई कोवालेंट बॉन्ड टूटेगा तो वो क्या करता है, जब भी कोई कोवालेंट बॉन्ड टूटता है तो इक्वल नंबर ऑफ होल्स और इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बनते हैं। मतलब कोवालेंट बॉन्ड टूटेगा तो इक्वल नंबर ऑफ होल बनेंगे और इक्वल नंबर ऑफ, जितने नंबर ऑफ होल्स क्रिएट बन रहे हैं उतने ही क्या बनेंगे, इलेक्ट्रॉन भी क्रिएट होंगे। तो देखो जब मैंने इसको थर्मल टेम्परेचर थर्मल एक्साइटेशन दिया, जब मैं थर्मली एक्साइटेशन प्योर सेमीकंडक्टर वैसे जीरो केल्विन पर कैसे बिहेव करता है, एज ए इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है, मैंने आपको पहले ही बोल दिया था। यानी जीरो केल्विन पर कोई भी सेमीकंडक्टर हो वो कैसे बिहेव करता है, एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है। लेकिन जैसे ही हम इसमें थर्मल टेम्परेचर राइज करते हैं, यानी इसको टेम्परेचर बढ़ाते हैं, इसका रूम टेम्परेचर रखते हैं 300 केल्विन रखते हैं, तो उस टाइम पे क्या करता है, जैसे ही हम थर्मली टेम्परेचर अप्लाई करते हैं तो ये क्या करता है, सबसे पहले ये कोवालेंट बॉन्ड टूटेगा, तो ये कोवालेंट बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ से क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन बनेगा और एक क्या बनेगा, होल मिलेगा। अब यहाँ पे क्या मिलता है इसको, यहाँ पे फ्री स्पेस मिल जाता है और फ्री स्पेस मिल जाता है तो ये आगे ट्रेवल करता है। फिर इस कोवालेंट बॉन्ड को तोड़ेगा तो यहाँ पे भी एक इलेक्ट्रॉन क्रिएट करेगा और एक होल क्रिएट करेगा, एक इलेक्ट्रॉन और एक होल। फिर आगे इसको दोबारा फ्री स्पेस मिल जाएगा, फिर इसको तोड़ देगा, फिर इस कोवालेंट बॉन्ड को तोड़ेगा तो दोबारा से यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा और एक होल मिलेगा, फिर आगे दोबारा फ्री स्पेस से चलने के लिए। इस प्रकार ये श्रृंखला चलती रहती है और कोवालेंट बॉन्ड टूटते रहते हैं। और कोवालेंट, जितने कोवालेंट बॉन्ड टूटेंगे उतने मतलब दस कोवालेंट बॉन्ड टूटे मान लो, सपोज करो इस वाला पूरा क्रिस्टल मैं सपोज कर रहा हूँ, ये कोई एक्यूरेट नहीं है, मैं सपोज कर रहा हूँ, इस वाले क्रिस्टल में मान लो मेरे टेन कोवालेंट बॉन्ड टूट गए, थर्मल एक्साइटेशन मैंने दिया, यानी थर्मली जब मैंने टेम्परेचर इसमें अप्लाई किया इस क्रिस्टल में, तो मान लो मेरे जो टेन टेन है, टेन कोवालेंट बॉन्ड क्या हो गए, ब्रोक ब्रोक हो गए, ब्रोकन हो गए। तो उस टाइम पे जब टेन कोवालेंट बॉन्ड टूटे टूटे तो टेन ही तो इलेक्ट्रॉन बनेंगे और टेन ही क्या बनेंगे, होल बनेंगे, यानी टेन ही इलेक्ट्रॉन बनेंगे और टेन ही होल बनेंगे। और यही तो हमारा Intrinsic सेमीकंडक्टर कहता है कि यानी कि जो कंसंट्रेशन ऑफ होल्स, होल्स की जो डेंसिटी है वो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी के बराबर होती है। कौन से केस में, Intrinsic, Intrinsic सेमीकंडक्टर के केस में। तो बन रहा है नहीं बन रहा, जब मतलब जितने इसमें मान लो मैंने माना था दस कोवालेंट बॉन्ड टूट रहे हैं तो दस ही इलेक्ट्रॉन बनेंगे और दस ही होल बनेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, होल की डेंसिटी और इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हो गई, बराबर। और यही क्या होता है, प्योर सेमीकंडक्टर और Intrinsic सेमीकंडक्टर किसके बराबर, जो एन ई बराबर एन एच बराबर एन आई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो होल और इलेक्ट्रॉनों की क्वांटिटी है, होल्स की डेंसिटी और इलेक्ट्रॉनों की डेंसिटी क्या होती है, बराबर होती है। यानी जितने नंबर ऑफ होल्स होंगे उतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होंगे कोवालेंट बॉन्ड के ब्रोक होने के कारण, ठीक है। ये मैंने आपको समझा दिया है। अब आता है extrinsic semiconductor. In intrinsic semiconductors among 10,000 atoms only one atom is responsible to generate electron hole pair. यानी Intrinsic सेमीकंडक्टर में यदि मैं 10,000 एटम, यदि Intrinsic सेमीकंडक्टर में 10,000 एमंग टेन थाउजेंड एटम्स में काम में ले रहा हूँ, only one atom is responsible to generate electron hole pair. तो उसमें से टेन थाउजेंड एटम में से केवल कोई एक एटम होता है जो इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। Therefore conductivity of intrinsic semiconductor is very less. इसलिए जो Intrinsic सेमीकंडक्टर होते हैं या प्योर सेमीकंडक्टर होते हैं, इनकी कंडक्टिविटी क्या होती है, बहुत कम होती है, क्योंकि टेन थाउजेंड एटम है उनमें से कोई एक ही एटम ऐसा है जो इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट कर रहा है। तो इसलिए Intrinsic सेमीकंडक्टर की जो कंडक्टिविटी होती है वो क्या होती है, बहुत कम होती है। When some impurity generally referred to as dopant is added to intrinsic semiconductor, जब हम कुछ impurity ऐड कर रहे हैं, generally referred is to as dopant, जब हम इसमें कुछ impurity ऐड करते हैं और जो impurity ऐड कर रहे हैं, जो impurity एटम हम ऐड कर रहे हैं उसको हम क्या बोलते हैं, डोपेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डोपेंट। जब हम कुछ impurity एटम जो हम ऐड करेंगे, impurity एटम मतलब कोई भी एटम ऐड कर दें, मतलब वो अलग अलग होता है, पेंटावेलेंट impurity अलग होती है, ट्राइवेलेंट impurity में अलग एटम ऐड करते हैं। तो जो भी हम impurity, जो भी हम impurity एटम ऐड कर रहे हैं, वो जो भी हम impurity एटम ऐड कर रहे हैं वो क्या कहलाता है, डोपेंट। यानी impurity एटम को हम क्या बोलते हैं, dopant. When some impurity generally refer to as dopant, जब हम कुछ impurity उसमें ऐड कर रहे हैं, जो impurity एटम्स ऐड कर रहे हैं, जो impurity एटम्स हैं उनको हम बोलते हैं डोपेंट। क्या बोलते हैं, dopant. When some impurity atom general impurity generally referred to as dopant is added to intrinsic semiconductor, जब हमने कुछ डोपेंट उसमें Intrinsic सेमीकंडक्टर में ऐड कर दिया या कुछ impurity हमने ऐड कर दी, तो its conductivity can be increased, तो इसकी कंडक्टिविटी इंक्रीज हो सकती है, बढ़ सकती है। मतलब आपको impurity मैंने पहले ही बता दिया था, मेटल के केस में, सेमीकंडक्टर के केस में क्या होता है और मेटल के केस में क्या होता है। मेटल के केस में क्या होता है, जो, जो हम, हम यदि impurity ऐड करेंगे तो impurity के ऐड करने के कारण मेटल में जो कंडक्टिविटी है वो क्या होती है, डिक्रीज होती है। लेकिन सेमीकंडक्टर में यदि हम impurity ऐड कर रहे हैं, है ना, तो कंडक्टिविटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। मैंने आपको पहले ही बता दिया था। This type of semiconductors are called extrinsic semiconductor. तो इस प्रकार के जो सेमीकंडक्टर्स हैं वो क्या कहलाते हैं, extrinsic semiconductor. And this process of adding impurities called doping. और जो हम impurity ऐड कर रहे हैं, जो impurity ऐड करने की प्रक्रिया है वो क्या कहलाएगी, हमारी डोपिंग कहलाएगी। ठीक है, डोपेंट अलग होता है और डोपिंग, डोपिंग अलग होता है। यानी डोपेंट क्या होता है, जो impurity एटम हम ऐड करना चाहते हैं क्रिस्टल में, वो impurity एटम जैसे हमारा कोई भी मान लिया, आर्सेनिक मान लिया, एंटीमनी मान लिया, बोरोन मान लिया, ये क्या होते हैं impurity एटम। इन impurity एटम को तो हम क्या बोलेंगे, डोपेंट बोलेंगे। लेकिन डोपिंग क्या होता है, जो हम ऐड, impurity ऐड करने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाएगी, हमारी डोपिंग कहलाएगी। ठीक है, When an intrinsic semiconductor is doped with pentavalent atoms, जब हम Intrinsic सेमीकंडक्टर को पेंटावेलेंट एटम्स के साथ डोप्ड कर रहे हैं, यानी उसमें जो डोपिंग कर रहे हैं वो पेंटावेलेंट एटम की डोपिंग कर रहे हैं। जैसे कि पेंटावेलेंट एटम कौन कौन से हैं, phosphorus, arsenic, antimony, that is atom, ये नहीं है, इसको हटा देना है ना। तो हमारा जो जब Intrinsic सेमीकंडक्टर में हम पेंटावेलेंट डोपिंग ऐड कर रहे हैं, पेंटावेलेंट एटम्स की डोपिंग उसमें ऐड कर रहे हैं, तो जो पेंटावेलेंट एटम कौन कौन से हैं? फास्फोरस, आर्सेनिक और antimony. That is atom consisting five electron in valence shell. यानी कि जो पेंटावेलेंट एटम क्या कहलाते हैं, कौन से एटम, पेंटावेलेंट एटम कौन से होते हैं जिनके अपने वैलेंस शेल में पाँच इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? Pentavalent atom. It is called donor doping, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं? डोनर डोपिंग। मैं बताऊँगा आगे इसे डोनर डोपिंग भी क्यों बोलते हैं। यहाँ पे जो, क्योंकि जो ये हमारे पेंटावेलेंट एटम्स होते हैं इनके पास क्या होते हैं, अपने बैलेंस सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं? Donor doping. This type of doping creates more number of free electrons and results into N type semiconductor. इस प्रकार की डोपिंग जब हम इसमें ऐड करेंगे, इस क्रिस्टल में, सिलिकॉन या जर्मेनियम के क्रिस्टल में इस प्रकार की डोपिंग को, मतलब पेंटावेलेंट डोपिंग को हम ऐड करेंगे तो उससे ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्रिएट होंगे। परिणाम स्वरूप जो हमारा सेमीकंडक्टर बनेगा वो कौन सा बनेगा? एन टाइप सेमीकंडक्टर। कौन सा बनेगा? N type semiconductor. When an intrinsic semiconductor is doped with trivalent atom, that is atom consisting of three electrons in its valence shell, it is called acceptor doping. यदि हम Intrinsic सेमीकंडक्टर में क्या कर रहे हैं, ट्राइवेलेंट एटम की ट्राइवेलेंट एटम की क्या कर रहे हैं, डोपिंग कर रहे हैं, यानी जो हमारा Intrinsic सेमीकंडक्टर है, प्योर सेमीकंडक्टर है, उसमें जो डोपिंग एटम मिला रहे हैं वो कौन सा मिला रहे हैं, ट्राइवेलेंट एटम। ट्राइवेलेंट एटम होते कौन से हैं? ऐसे एटम जिनके बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, केवल तीन इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। जिनके बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, तीन इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, उनको क्या बोलते हैं, trivalent atoms. So it is called acceptor doping. इसे क्या बोलते हैं, एक्सेप्टर डोपिंग। सच एज ये ट्राइवेलेंट एटम कौन कौन से होते हैं, boron, aluminium, gallium, indium, thallium. This type of doping creates more number of holes, यानी कि जो हमारी एक्सेप्टर डोपिंग है उसके कारण क्या बनते हैं, ज़्यादा नंबर में होल क्रिएट होते हैं, ज़्यादा नंबर में होल क्रिएट होते हैं and resulting extrinsic semiconductor is called P type semiconductor. परिणाम स्वरूप जो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बनेगा उसे हम क्या बोलेंगे, पी टाइप सेमीकंडक्टर। अब आता है हमारा एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। सबसे पहले बात करते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर कैसे बनेगा। To form N type semiconductor, N type semiconductor बनाने के लिए pentavalent impurity such as antimony, phosphorus and arsenic is added to intrinsic और प्योर सेमीकंडक्टर। यानी कि यदि एन टाइप सेमीकंडक्टर हमको बनाना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड करनी पड़ेगी। कौन कौन सी, एंटीमनी, जैसे पेंटावेलेंट एटम्स कौन कौन से होते हैं, एंटीमनी, फास्फोरस और आर्सेनिक की इंप्योरिटी हमें Intrinsic सेमीकंडक्टर या प्योर सेमीकंडक्टर में ऐड करनी पड़ेगी। Such impurities donates excess electron. यहाँ पे ये जो इंप्योरिटी है इसमें इलेक्ट्रॉनों की एक्सेस होती है, इसलिए ये क्या करती है, एक इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करती है। Such impurity donates excess electron, यानी इलेक्ट्रॉन का जो एक्सेस होता है, जो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन जो एक्स्ट्रा है, उसको क्या करती है, डोनेट करती है। इसलिए इस टाइप का जो इंप्योरिटी है उसको क्या बोलते हैं, donor impurity. Four electron of dopant that is impurity. मैंने आपको बता दिया था डोपेंट किसको बोलते हैं, जो इंप्योरिटी हम एटम मिला रहे हैं, जैसे बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम कुछ भी मिला रहे हैं, वो क्या कहलाएगा, dopant. Four electron of dopant makes cobalt.
Bond with the semiconductor and fifth electron travel as a free electron. यानी चार इलेक्ट्रॉन जो डोपेंट के हैं वो क्या करते हैं, सेमीकंडक्टर के साथ कोवालेंट बॉन्ड बना लेते हैं and fifth electron travel as a free electron. यानी चार इलेक्ट्रॉन तो क्या होते हैं, जो सिलिकॉन और जर्मेनियम के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार। लेकिन इसके पास क्या होता है, जो हमारा पेंटावेलेंट और पेंटावेलेंट एटम्स होते हैं, इनके पास अपने वैलेंस शेल में पाँच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो इसके जो पेंटावेलेंट एटम्स के जो पाँच इलेक्ट्रॉन हैं वो चार इलेक्ट्रॉनों के साथ तो कोवालेंट बॉन्ड बना लेते हैं सेमीकंडक्टर के साथ, यानी सिलिकॉन और जर्मेनियम के चार इलेक्ट्रॉनों के साथ तो कोवालेंट बॉन्ड बना लेते हैं, लेकिन the fifth electron travel as a free electron, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन बच जाता है। यानी इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त चार इलेक्ट्रॉनों के अतिरिक्त इसके पास एक इलेक्ट्रॉन और होता है। आठ अष्टक पूरा हो गया, उन्होंने तो अपना कोवालेंट बॉन्ड बना लिया, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन बच जाता है। And fifth electron travel as a free space, और जो फिफ्थ इलेक्ट्रॉन जो बच जाता है वो एक फ्रीली मूव करता रहता है, फ्रीली ट्रेवल करता रहता है, क्रिस्टल लैटिस, क्रिस्टल लैटिस में फ्रीली मूव करता रहता है। Each atom of dopant is donates one free electron. प्रत्येक एटम है जो डोपेंट का, जो हम डोपेंट ऐड कर रहे हैं, मतलब इंप्योरिटी एटम जो हम ऐड कर रहे हैं, प्रत्येक इंप्योरिटी एटम का जो, अ, प्रत्येक dopant, uh, sorry, each atom of dopant, dopant का प्रत्येक atom is donates one free electron, यानी कि जो डोपेंट का प्रत्येक एटम है वो एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। So this type of impurity is called donor impurity, इसलिए इस प्रकार की इंप्योरिटी को हम क्या बोलेंगे, donor impurity. And resulting semiconductor is called N type semiconductor. परिणामस्वरूप जो सेमीकंडक्टर बनेगा वो एन टाइप सेमीकंडक्टर बनेगा। आफ्टर डोनेटिंग वन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देने के बाद each dopant atom requires a positive hole. अब यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दिया इसने, दान दे दिया, इसके बाद में क्या करेगा, इसको, इसको क्या पड़ती है, एक होल की रिक्वायरमेंट पड़ती है। Each dopant atom requires a positive, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देने के बाद में प्रत्येक डोपेंट एटम को एक पॉजिटिव होल की रिक्वायरमेंट होती है, एक पॉजिटिव होल की आवश्यकता होती है। A few number of holes are present in N type semiconductor. कुछ नंबर के होल्स हैं वो एन टाइप सेमीकंडक्टर्स में प्रेजेंट होते हैं, एन टाइप सेमीकंडक्टर में प्रेजेंट होते हैं, which are, which are produced due to the thermal excitation, जो किसके कारण होते हैं, थर्मल एक्साइटेशन के द्वारा उत्पन्न होते हैं holes process at room temperature, room temperature पर। But these holes are minority carriers, लेकिन ये होल्स क्या होते हैं, माइनॉरिटी कैरियर्स में होते हैं। ये होल्स क्या इसमें होते हैं, माइनॉरिटी कैरियर्स में होते हैं। In this type of case semiconductor and their number is less as compared to their intrinsic concentration, और इनका जो नंबर है, होल्स का जो, होल्स का जो नंबर है वो कम होता है compare to intrinsic concentration. When donor energy, donor impurity is added to a semiconductor, जब हम डोनर इंप्योरिटी सेमीकंडक्टर में ऐड कर रहे हैं तो energy level are also introduce just below the conduction band. जब डोनर इंप्योरिटी हम ऐड कर रहे हैं, मतलब पेंटावेलेंट एटम की इंप्योरिटी हम मिला रहे हैं, उसको क्या बोलते हैं, डोनर इंप्योरिटी। डोनर इंप्योरिटी हम सेमीकंडक्टर में ऐड कर रहे हैं तो एनर्जी लेवल इंट्रोड्यूस होता है just below the conduction band. Conduction band के बिल्कुल नीचे कौन सा डोनर एनर्जी लेवल इंट्रोड्यूस होता है। जब हम इंप्योरिटी सेमीकंडक्टर में ऐड कर रहे हैं, डोनर इंप्योरिटी ऐड कर रहे हैं, तो एनर्जी लेवल भी इंट्रोड्यूस होता है, वो कहाँ पे होगा, कंडक्शन बैंड के बिल्कुल नीचे, ठीक है, कंडक्शन बैंड के बिल्कुल नीचे।
The donor energy level is 0.05 electron volt distance below the conduction band in case of silicon. यानी डोनर एनर्जी लेवल की जो डिस्टेंस होती है कंडक्शन बैंड से 0.05 electron volt distance below the conduction band in case of silicon. यानी कि डोनर एनर्जी लेवल की जो डिस्टेंस होती है कंडक्शन बैंड से वो कितनी होती है, सिलिकॉन के लिए होती है 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और जर्मेनियम के लिए होती है 0.01 electron volt in germanium. Current conduction in N type semiconductor is dominated by free electron. क्योंकि जो करंट का कंडक्शन हो रहा है, करंट जो फ्लो हो रहा है एन टाइप सेमीकंडक्टर वो किसकी वजह से हो रहा है कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या है डोमिनेशन में, यानी डोमिनेटिंग पार्ट में फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब फ्री इलेक्ट्रॉन्स की क्वांटिटी ज़्यादा है कंपेयर टू होल्स। तो यहाँ पे जो करंट का कंडक्शन होगा एन टाइप सेमीकंडक्टर में वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा होता है। Hence free electrons are called majority carriers, इसलिए फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या कहलाते हैं यहाँ पे मेजोरिटी कैरियर्स कहलाते हैं। And as the holes are smaller in number, holes की संख्या कम होती है, so they are called minority charge carriers, इसलिए इन्हें हम क्या बोलते हैं, होल्स को माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स कहते हैं। N type semiconductor is widely used because of mobility of electron is more. N type semiconductor को ज़्यादातर उपयोग में इसलिए लेते हैं क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन्स की मोबिलिटी होती है वो होल की मोबिलिटी की तुलना में बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी क्या होती है, ज़्यादा होती है, इसलिए हम एन टाइप सेमीकंडक्टर उपयोग में लेते हैं। The effect of doping on conductivity can be describe by the use of energy band diagram. Effect of doping on conductivity can be described by the use of energy band diagram. Doping का यदि हमें प्रभाव देखना है कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी पर यदि डोपिंग का इफेक्ट देखना है तो उसको हम एनर्जी बैंड डायग्राम के द्वारा समझ सकते हैं। One free electron per donor atom is now available in conduction band. One free electron per donor atom, प्रत्येक डोनर एटम से एक फ्री इलेक्ट्रॉन प्राप्त होता है जो हमें कंडक्शन बैंड में उपलब्ध है। प्रत्येक डोनर एटम से एक फ्री इलेक्ट्रॉन हमें प्राप्त होता है जो हमारे कंडक्शन बैंड में अवेलेबल होता है। Thus extrinsic semiconductor have improved conductivity, इसलिए एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी क्या होती है, इंप्रूव हो जाती है। These free electrons add some allowable energy, ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स कुछ एनर्जी को ऐड करते हैं। These free electrons add some allowable energy levels just below the conduction band. ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं जो लाई करेंगे वो क्या करेंगे, कंडक्शन बैंड के बिल्कुल नीचे लाई करेंगे, एनर्जी लेवल से, कंडक्शन बैंड के एनर्जी लेवल से बिल्कुल नीचे लाई करेंगे। These free electrons add some allowable energy levels just below the conduction band. ठीक है, अब ये देखो एक सर, हमने क्रिस्टल बनाया है, कौन सा, एन टाइप सेमीकंडक्टर। मतलब एन टाइप सेमीकंडक्टर को हमको बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, प्योर सेमीकंडक्टर लेना है या Intrinsic सेमीकंडक्टर या प्योर सेमीकंडक्टर लेना है। उसमें हमको क्या करना है, पेंटावैलेंट एटम की इंप्योरिटी ऐड कर देनी है। पेंटावैलेंट एटम जैसे आर्सेनिक, एंटीमनी है ना, ये आपको ऐड कर देनी है। तो मैंने यहाँ पे आर्सेनिक को ऐड किया है, क्या किया है मैंने, एक आर्सेनिक एटम को ऐड कर दिया है इंप्योरिटी के रूप में। तो मैंने लिखा भी है arsenic atom as an impurity, arsenic atom को मैंने इंप्योरिटी के रूप में ऐड किया है। कौन से सेमीकंडक्टर में, प्योर सेमीकंडक्टर में या Intrinsic सेमीकंडक्टर में आपको क्या करना है, इंप्योरिटी ऐड कर देनी है, और वो भी कौन से टाइप की, पेंटावैलेंट टाइप की। तो कौन सा सेमीकंडक्टर बन जाएगा, एन टाइप।
ठीक है, तो मैंने क्या किया, देखो एन टाइप जो इम्प्योरिटी ऐड की है वो कौन सी इम्प्योरिटी ऐड कर दी, जर्मेनियम के क्रिस्टल में आर्सेनिक की इम्प्योरिटी ऐड कर दी। एक जो एटम है वो किसका डाल दिया, आर्सेनिक का डाल दिया। चूंकि जो पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी होती है उसके पास अपने बैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, पांच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जो इसके जो चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आर्सेनिक के, वो पड़ोस वाले जर्मेनियम नेबरिंग एटम से, जर्मेनियम के नेबरिंग एटम है उनसे चार इलेक्ट्रॉनों का साझा करके अपना कोवालेंट बॉन्ड बना, बॉन्ड बना लेते हैं। लेकिन एक इलेक्ट्रॉन क्या बच जाता है, एक्स्ट्रा बच जाता है। आर्सेनिक का एक इलेक्ट्रॉन रह जाता है, वो फ्रीली क्या करता है, क्रिस्टल में मूव करता रहता है फ्रीली, यानी फ्री इलेक्ट्रॉन की तरह जो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन, एक फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रिमेनिंग रह जाता है, जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन की तरह यहाँ पे क्रिस्टल में ट्रेवल करता रहता है। इस पूरे क्रिस्टल में ये फ्री इलेक्ट्रॉन की तरह क्या करता रहता है, ट्रेवल करता रहता है। Crystal lattice with जन, with one germanium atom displaced by pentavalent arsenic atom, यानी क्रिस्टल एटम मैंने दर्शाया गया जिसमें हमने पेंटावैलेंट आर्सेनिक की एटम की इंप्योरिटी मिलाई है। जो आर्सेनिक के पास अपने बैलेंस इलेक्ट्रॉन में पांच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बैलेंस सेल में पांच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये जो चार इलेक्ट्रॉन्स हैं वो पड़ोस वाले जर्मेनियम एटम के साथ कोवालेंट बॉन्ड बना लेते हैं, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा बच जाता है। तो ये एक इलेक्ट्रॉन है वो क्या कहलाता है, फ्री इलेक्ट्रॉन कहलाता है। जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है वो फ्री इलेक्ट्रॉन कहलाता है। ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो ट्रेवल करता रहता है, फ्री, फ्रीली मूव करता रहता है, क्रिस्टल में क्या करता है, फ्रीली मूव करता रहता है। ऐसा नहीं है कि हमने एक ही इम्प्योरिटी एटम ऐड किया आर्सेनिक, हम इस तरीके से लाखों, दस हज़ार, बीस हज़ार जो इम्प्योरिटी एटम हम ऐड कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमारी कंडक्टिविटी बढ़ती जाती है, बहुत बढ़ सकती है। मतलब जितनी कंडक्ट, जितना आप इम्प्योरिटी ऐड करोगे उतनी हमारी कंडक्टिविटी क्या होगी, इंक्रीज होगी। ये क्रिस्टल लेटिस दिखाया गया है, मैंने बता दिया आपको क्या है। अब है हमारा एनर्जी बैंड डायग्राम समझते हैं। एनर्जी बैंड डायग्राम होता क्या है, कैसे बनता है ये एनर्जी बैंड डायग्राम। देखो एनर्जी बैंड डायग्राम के लिए <clears throat> एन टाइप सेमीकंडक्टर, ये हमारा नीचे वाला जो लोवेस्ट एनर्जी लेवल है, लोवेस्ट एनर्जी वाला जो लोवेस्ट एनर्जी लेवल है वो क्या कहलाता है, बैलेंस बैंड, और हाईएस्ट एनर्जी लेवल वो क्या कहलाता है, कंडक्शन बैंड। या, अ, जो हमारा लोवेस्ट जो बैलेंस, ये वाला क्या हो गया बैलेंस बैंड, ये क्या हो गया कंडक्शन बैंड। एंड जो बैलेंस बैंड नीचे वाला पार्ट है, मतलब आपको यूं बोल सकते हैं हम कि जो लोअर स्टेट है वो हमारी क्या कहलाएगी बैलेंस बैंड, और अपर स्टेट है जो क्या कहलाएगा कंडक्शन बैंड, ठीक है। <clears throat> या ग्राउंड स्टेट है वो हमारा बैलेंस बैंड होता है, या एक्साइटिंग स्टेट होता है वो हमारा क्या होता है कंडक्शन बैंड होता है। कैसे भी आप बोल सकते हो, आपकी मर्जी। तो यहाँ पे ये बैलेंस बैंड है और ये क्या है कंडक्शन बैंड। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे क्या होगा। बैलेंस बैंड है, शुरुआत में जो हमारा बैलेंस बैंड है वो पूर्ण रूप से भरा रहता है इलेक्ट्रॉनों से, ठीक है। तो पूर्ण रूप से ये क्या कर रहा है, अपने इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ है, ठीक है। शुरुआत में क्या करता है, पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ है। जब पूर्ण रूप से ये इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ है तो जीरो केल्विन पर तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कंडक्शन बैंड में जा नहीं सकते, तो यहाँ पे कंडक्टिविटी है नहीं है। लेकिन जैसे ही हम इसमें थर्मली टेम्परेचर राइज करते हैं, यानी थर्मल टेम्परेचर राइज करते हैं, यानी रूम टेम्परेचर रखते हैं, तीन सौ केल्विन टेम्परेचर लेते हैं, तो उस टाइम पे जो बैलेंस बैंड में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्या करते हैं, फॉरबिडन एनर्जी गैप को पार करके किस में जाने लगते हैं, कंडक्शन बैंड में जाने लगते हैं। तो यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन किस में जाने लगते हैं, कंडक्शन बैंड में जाने लगते हैं।
जब इलेक्ट्रॉन बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाता है फॉरवर्डन एनर्जी गैप को क्रॉस करके, तो वो क्या करता है, बैलेंस बैंड में क्या छोड़ जाता है, होल छोड़ जाता है। क्या छोड़ जाता है, होल। जितने number of electrons valence band से कंडक्शन बैंड में मूव करेंगे उतने नंबर ऑफ होल्स कहाँ पे बन जाएंगे, बैलेंस बैंड में रह जाएंगे, ठीक है। This is the energy band diagram of N type semiconductor. अब है जो हमारा डोनर एनर्जी लेवल देखते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डोनर एनर्जी लेवल कैसे लाई करेगा। देखो यहाँ पे वो बात तो वही है, कंडक्शन बैंड और बैलेंस बैंड की बात तो मैंने आपको बता दी कैसे जो इलेक्ट्रॉन्स है वो ट्रेवल करेंगे कंडक्शन बैंड में, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक बात बता देता हूँ, कंडक्शन बैंड में जो हमारा फ्री इलेक्ट्रॉन बच रहा है, जब हम इंप्योरिटी एटम ऐड करते हैं तो एक फ्री इलेक्ट्रॉन बच रहा है, तो एक तो फ्री इलेक्ट्रॉन है ही है, है ना। इस तरीके से मान लो मैंने दस इंप्योरिटी एटम ऐड कर दिए तो कंडक्शन बैंड में दस तो इंप्योरिटी एटम है ही है, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा जो हमारे बैलेंस बैंड से जो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं कंडक्शन बैंड में वो है। तो यहाँ पे जो मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स होंगे वो कौन होंगे, इलेक्ट्रॉन्स होंगे, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होंगे जो कौन होंगे, होल्स होंगे। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन से फुलफिल है शुरुआत में, ये सारा इलेक्ट्रॉन से फुलफिल है, बैलेंस बैंड इलेक्ट्रॉन से भरा होता है, लेकिन जैसे ही हम इसमें थर्मल टेम्परेचर राइज करते हैं तो टेम्परेचर बढ़ा देते हैं, या मतलब 300 केल्विन टेम्परेचर टेम्परेचर बढ़ाते हैं, रूम टेम्परेचर पर लेते हैं, तो यहाँ पे जो बैलेंस बैंड से जो इलेक्ट्रॉन है वो किसमें फॉरबिडन एनर्जी गैप को पार करके कहाँ पे चले जाते हैं, डोनर एनर्जी लेवल में चले जाते हैं। किसमें चले जाते हैं, ये किसमें चले जाएंगे, डोनर एनर्जी लेवल में। और यहाँ पे क्या छोड़ जाएंगे, होल्स। जितने इलेक्ट्रॉन्स डोनर एनर्जी लेवल में जाएंगे उतने क्या होल जनरेट हो जाएंगे बैलेंस बैंड में, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे आ गए, ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे आ गए, यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे क्या होता है, डोनर एनर्जी लेवल मैंने आपको बताया था एन टाइप सेमीकंडक्टर में जो डोनर एनर्जी लेवल होता है वो कंडक्शन बैंड के बिल्कुल नीचे लाई करता है, just below the conduction band. तो देखो ये तो कंडक्शन बैंड की एनर्जी है, कंडक्शन बैंड के बिल्कुल नीचे क्या है, डोनर एनर्जी लेवल है, ठीक है। अब यहाँ तक जो डोनर एनर्जी लेवल में ये इलेक्ट्रॉन पहुंच जाते हैं, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रॉन जो पहुंचे हैं, अब इनके लिए क्या होता है, जब ये डोनर एनर्जी लेवल में पहुंच जाते हैं तो जर्मेनियम का यदि क्रिस्टल है तो उसके लिए zero point zero one electron volt की एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ती है कंडक्शन बैंड में जाने के लिए। यानी कि डोनर एनर्जी लेवल में जो इलेक्ट्रॉन्स आए हैं, यदि जर्मेनियम का क्रिस्टल है तो उसके लिए zero point zero one electron volt energy की रिक्वायरमेंट पड़ेगी उनको कंडक्शन बैंड में जाने के लिए। और यदि हमारा सिलिकॉन का क्रिस्टल है तो उसके लिए zero point zero five electron volt की एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, कहाँ से, डोनर एनर्जी लेवल से कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉनों को शिफ्ट करने के लिए, ठीक है। यही दिखाया गया है, ये मैंने आपको बता दिया। जैसे ही इनको इतनी इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी मिल जाएगी तो ये तुरंत रूप से किसमें चले जाएंगे, कंडक्शन बैंड में मूव कर जाएंगे। ये electron donor energy, donor energy से, डोनर एनर्जी लेवल से किसमें चले जाएंगे, कंडक्शन बैंड में मूव कर जाएंगे। जब इनको इतनी एनर्जी की, जर्मेनियम के लिए इतनी और सिलिकॉन के लिए इतनी एनर्जी मिल जाएगी तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कंडक्ट डोनर एनर्जी लेवल से किसमें मूव कर जाएंगे, कंडक्शन बैंड में मूव कर जाएंगे। और जो कंडक्शन बैंड में कुछ इलेक्ट्रॉन जो हमारा पेन, जो हमारा इम्प्योरिटी एटम के कारण जो एक फ्री इलेक्ट्रॉन मिल रहा था, इस तरीके से हमने दस इम्प्योरिटी एटम मान लो ऐड कर दिए तो हमको दस, दस क्या मिल जाते हैं, दस हमको इलेक्ट्रॉन और भी मिल जाते हैं कंडक्शन बैंड में, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन। तो इसलिए मेजोरिटी कैरियर्स कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर में, और माइनॉरिटी कैरियर्स कौन होते हैं, होल्स, होल्स होते हैं। Thank you dear students, thank you. आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।